Happy birthday to you.
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं शुभ जन्मदिन स्पेशल दिनांक 10 जून को पैदा हुए लोगों का खास कार्यक्रम ज्योतिष दिशा सत्य की राह। बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाइयां। आज 10 जून है, ये दिन आपके लिए बहुत खास है। इस दिन को आप जिस भी तरह से चाहें कैश कर सकते हैं। ये दिन आपके लिए इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि आज सुबह जो ग्रहों की स्थिति क्षितिज पे थी वो आपके जीवन पर असर डालेगी। उन ग्रहीय परिस्थितियों के कारण आप अपने जीवन में प्लस और माइनस प्राप्त करेंगे, जिसकी पूर्व सूचना ज्योतिष विज्ञान के माध्यम से मैं एक माध्यम बनकर आप तक पहुंचाता हूं। मित्रों, एक बात सदैव याद रखिएगा, मेरा कुछ भी नहीं है सिवाय मेहनत के, कुछ भी नहीं है। अगर कुछ है तो सिर्फ और सिर्फ मेहनत है, सिर्फ और सिर्फ मेहनत है। दोपहर का कार्यक्रम देख लीजिएगा। दोपहर क्या हो, ग्यारह बजे जल्दी ब्याह हो जाए उसके लिए हम उपाय बताएंगे। ज्योतिष जरा हटके, ठीक सुबह ग्यारह बजे आज दिनांक 10 जून को पैदा हुए लोगों की शिक्षा कई बार रुकेगी इस वर्ष। कई तरह के अवरोध आएंगे। कई दफा विद्यार्थियों को ये गुमान होगा कि जो हम पढ़ रहे हैं वो हमारा तैयार है, पूरी तरह से तैयार है, और यही स्थिति आपके लिए सकारात्मक होगी क्योंकि आपका कॉन्फिडेंस ही ये बढ़ा देगा। अगस्त सितंबर महीने ठीक नहीं है आपके लिए, बहुत सारी दिक्कतें आ सकती हैं, बहुत सारी परेशानियां आ सकती हैं। इन्हीं दिक्कतों और परेशानियों के कारण ही आपकी शिक्षा रुक सकती है। कुछ स्वास्थ्य को लेकर के दिसंबर से फरवरी के बीच में प्रॉब्लम आएगी, स्वास्थ्य आपका प्रभावित होगा, हॉस्पिटलाइज्ड हो सकते हैं, धन भी बहुत ज़्यादा लग सकता है। दिनांक 10 जून को जन्म पाए लोगों के लिए हर प्रकार से बिजनेस अनुकूल रहेगा। कई दफा बीच बीच में कुछ फायदा होता चला जाएगा। बिजनेस का क्षेत्र आपके लिए सकारात्मक है। आ रही समस्याओं से बाहर निकलेंगे। बिजनेस में कुछ बड़ा करने का भी मौका मिलेगा। नया बिजनेस भी आरंभ कर सकते हैं आप। देखा जाए तो अक्टूबर महीना एक छोटा सा बिजनेस में परिवर्तन भी कर सकता है। कहीं अन्यत्र ऑफिस डालने के लिए नवंबर और दिसंबर 2019 बहुत अच्छा जाएगा। अगर बिजनेस को बढ़ाने के लिए लोन आदि की गुंजाइश आप बना रहे हैं तो 15 जनवरी के बाद से 28 मार्च तक के बीच में आप अप्लाई कर सकते हैं। जनवरी से मार्च लोन पक्का, ये जानिए आप। प्राइवेट सेक्टर, ये स्थिति उनके लिए ठीक नहीं है जो बाहर नौकरी कर रहे हैं और 10 जून को पैदा हुए हैं। बाहर से मतलब यहाँ पर विदेश से है। ऐसे लोगों के लिए कई प्रकार की स्थिति ठीक नहीं है। 16 सितंबर के बाद नौकरी में बदलाव ही नहीं, नौकरी छूट भी सकती है। बहुत सोच समझ करके आपको फैसला लेना होगा। यह करें, यह करें, यह करें, ऐसे करें। जो भारतवर्ष में हैं इनके लिए अक्टूबर में भी परिवर्तन है और मार्च 2020 में भी परिवर्तन है। गवर्नमेंट सेक्टर, आहा, मामला आपके लिए दमदम है, बम बम है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए बहुत सारे ऐसे अवसर आएंगे जब आपको आउट ऑफ टर्न प्रमोशन भी मिल सकता है। आपका प्रभाव बहुत सकारात्मक रहेगा। हर प्रकार से लाभ की स्थिति आपके लिए रहेगी। स्थानांतरण के लिए दिसंबर के बाद का समय देखिएगा। होली आते आते 2020 में तो पता नहीं क्या हो जाएगा। लैंड्स वगैरह में भी आप निवेश कर सकते हैं। अपना मकान लगभग तय है। बेटी की शादी भी लगभग हो जाएगी। सितंबर से ही योग बनेगा, सितंबर 2019 से। दिनांक 10 जून को पैदा हुए लोगों का दाम्पत्य जीवन अगर देखने को देखा जाए मतलब, तो तालमेल तो अच्छा बिठा लेंगे आप। जो पुरुष है 10 जून को पैदा हुआ है। लेकिन जो 10 जून को पैदा हुई महिलाएं, जो पत्नियां हैं, जिन पत्नियों का बर्थडे 10 जून को है, वो थोड़ा सा एग्रेसिव रहेंगी। पूरे साल रह रह करके ससुराल वालों से लड़ सकती हैं, झगड़ सकती हैं, मायके जा सकती हैं। फरवरी 2020 तो हद ही हो जाएगा।
तो मिला जुला करके 2019 10 जून को पैदा हुए लोगों के लिए बहुत अच्छा नहीं है विवाह के परिप्रेक्ष्य में। लव लाइफ के परिप्रेक्ष्य में सकारात्मक ऊर्जा है, कोई नया आपके जीवन में प्रवेश करेगा जुलाई में भी और अक्टूबर में भी और फरवरी 2020 में भी। ब्रेकअप के लिए सोच रहे थे तो दो तीन अवसर ऐसे मिलेंगे आपको सितंबर अक्टूबर में जब आप रिश्ते को पुनः जोड़ने की कोशिश कर सकते हैं। ब्लाइंड फेथ करना महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए भारी पड़ेगा। जो विदेश में रह रही लड़कियां हैं, 10 जून को पैदा हुई हैं, अफेयर के मामले में आपको सावधान करना चाहता हूं कि आप चीट हो सकती हैं, ध्यान दीजिएगा। स्वास्थ्य, हेल्थ वाइज आंख, पेट, लीवर, ब्लड प्रेशर, चार चीजें, आंख, पेट, लीवर, ब्लड प्रेशर, इनसे संबंधित बीमारियों से संबंधित लोग सावधान रहें, बाकी तो सब ठीक है। काले उड़द की खिचड़ी किसी सफाई कर्मचारी को दान कर दीजिएगा, सफाई कर्मचारी ना मिले तो किसी को भी कर दीजिएगा। जिनकी आज शादी की सालगिरह है उनको क्या उपाय करना चाहिए? तीन प्रकार के फल का दान करके तीन लोगों को भोजन करा दीजिएगा, बस इतना सा करना है। Thank you so much. बारह तेरह चौदह पटना मिलिए और पंद्रह सोलह सत्रह रांची। बहुत बहुत शुक्रिया। चलते हैं, नमस्कार, श्री राधे।